खबर गाँव की हो या किसान की, महिला की हो या सफल इंसान की, हर अच्छी खबर दिखाएगा ग्रामीण न्यूज़। ग्रामीण न्यूज़ यूट्यूब पर देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ।
नमस्कार, आप देख रहे हैं ग्रामीण न्यूज। मैं हूँ प्राची तिवारी। सोचिए कि आप भगवान की पूजा कर घर में अगरबत्ती जलाएँ कि आपकी जिंदगी में सब कुछ अच्छा हो, घर में सकारात्मकता आए, लेकिन अगरबत्ती आपको एक गंभीर बीमारी दे जाए तो? जी हाँ, अगरबत्ती जलाने से Cancer जैसी खतरनाक बीमारी हो सकती है। वहीं अगरबत्ती जिसे आप अपने घर में हर रोज जलाते हैं, सिर्फ अगरबत्ती ही क्यों, बल्कि हाल ही के एक रिसर्च में खुलासा हुआ है कि रोजमर्रा में इस्तेमाल होने वाली कई ऐसी चीजें हैं जिनकी वजह से Cancer होता है। तेजी से बदलते दौर में तमाम सुख सुविधाओं की चीजों में एकदम से इजाफा हुआ है। हमारी जिंदगी को और आसान बनाने के लिए हर रोज नए-नए आविष्कार होते रहते हैं। इनमें से ज़्यादातर चीज़ें खतरनाक केमिकल से बनती हैं। हमारे आसपास केमिकल से बनी इतनी चीज़ें फैल चुकी हैं कि जाने अनजाने में हम इनका इस्तेमाल कर ही लेते हैं और ये हमारे शरीर को धीरे-धीरे नुकसान पहुंचाती रहती हैं और एक दिन ये हमारे सामने एक बड़ी बीमारी के रूप में आकर खड़ी हो जाती है। ऐसी कई चीज़ें होती हैं जिन्हें बनाने के लिए केमिकल का इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन हमें पता ही नहीं होता और हम उसका इस्तेमाल करते रहते हैं। इसी वजह से Cancer जैसी गंभीर बीमारी भी अपने पैर पसारती जा रही है। मगर लाइफस्टाइल में आसान बदलावों से लगभग 40% Cancer से होने वाली मौतों को रोका जा सकता है। इस बीमारी के आठ बड़े कारणों में तंबाकू का धुआँ, खराब डाइट, शराब, ज़्यादा वजन या मोटापा, इनएक्टिविटी, इन्फेक्शन और हार्मोन संबंधी कारण शामिल हैं। Cancer हमेशा जेनेटिक नहीं होता, बल्कि खराब लाइफस्टाइल के कारण ही ये बीमारी होती है। अगर आप अपनी रोजमर्रा की जिंदगी में कुछ बातों का ध्यान रखेंगे तो इस बीमारी से बचा जा सकता है। Cancer के लिए जिम्मेदार प्लास्टिक का कप भी है। अगर आप अपने ऑफिस, अस्पताल या फिर शादी पार्टियों में प्लास्टिक या पेपर कप में चाय कॉफी पीते हैं तो आज ही इसे बंद कर दें। भले ही बाजार में प्लास्टिक, थर्माकोल, पेपर कप्स लोकप्रिय हों, लेकिन ये डिस्पोजल कप स्वास्थ्य के लिए बहुत ज़्यादा खतरनाक हैं। ये बावन तरह के Cancer का कारण बनता है। अगर कोई प्लास्टिक कप को नुकसानदायक मानकर पेपर कप में भी पीना शुरू कर देता है तो उन्हें भी फिर सोचने की ज़रूरत है, क्योंकि ये पेपर कप भी कोई कम खतरनाक नहीं है। इन कपों का इस्तेमाल भी आजकल बहुत बढ़ चुका है। अब ये हर चाय वाले के पास और आजकल दावतों में भी दिखते हैं। स्टायरोफोम से बने प्रोडक्ट्स इतने आम हो चुके हैं कि लोग हर तरह की खाने पीने की चीज़ों के लिए इसी का इस्तेमाल कर रहे हैं। पर ये सॉफ्ट प्लास्टिक से बना कप दिखने में अच्छा भले ही लगे, लेकिन आपके स्वास्थ्य के लिए बहुत ज़्यादा खतरनाक है। ये एक तरह से पॉलीमर है। ये खतरनाक केमिकल जब गर्म चीज़ जैसे कि गर्म पानी और गर्म चाय या कॉफ़ी से मिलता है तो एक रिएक्शन करता है, जिसके कारण हमारे शरीर पर बहुत ही ज़्यादा बुरा प्रभाव पड़ता है।
अगर हम अगरबत्ती की बात करें तो अगरबत्ती के बिना पूजा पाठ और कोई भी धार्मिक अनुष्ठानों के बारे में सोचा भी नहीं जा सकता। लेकिन इसके लिए प्रयोग होने वाली अगरबत्ती भी Cancer के लिए जिम्मेदार मानी गई है। वैज्ञानिकों द्वारा किए गए एक शोध की रिपोर्ट के अनुसार अगरबत्ती को जलाने पर उसके धुएं के साथ कुछ बारीक कण भी निकलते हैं जो कि हवा में घुल मिल जाते हैं। अगरबत्तियों से निकलने वाले जहरीले कण शरीर की कोशिकाओं को बेहद प्रभावित करते हैं। शोध के दौरान रिपोर्ट्स में पता चला है कि अगरबत्ती के धुएं में तीन तरह से विशेष तत्व होते हैं जो कि Cancer के लिए जिम्मेदार हैं। ये विषैले तत्व म्यूटाजेनिक, जीनोटॉक्सिक और साइटोटॉक्सिक के नाम से जाने जाते हैं। जेनेटिक म्यूटेशन से व्यक्ति के डीएनए तक में परिवर्तन हो जाता है, जो कि बिल्कुल भी अच्छा संकेत नहीं है। ये हमारे फेफड़ों में जलन, उत्तेजना और अलग-अलग तरह की विकृतियां भी पैदा करते हैं। अगरबत्ती के धुएं से सांस के रास्ते की नली में खुजली और जलन की समस्या भी होती है। वहीं मच्छरों को भगाने के लिए हम अक्सर कॉइल का इस्तेमाल करते हैं। मच्छरों को भगाने के लिए लोग मच्छर मारने वाली दवाइयां भी यूज करते हैं, लेकिन ये जिस तरह से ये दवाइयां कॉइल्स मच्छरों को मारने के लिए बनाई जाती हैं तो उनमें बहुत से केमिकल मिलाए जाते हैं। इसके धुएं में सुगंध भी होती है जो कि केमिकल से ही बनाई जाती है। ये कॉइल्स शायद ही कभी मच्छरों को दूर कर सकें, लेकिन इनके धुएं के खतरनाक प्रभाव से Cancer जरूर हो सकता है। सिर दर्द और एलर्जी तो आम लक्षण है ही, लेकिन इसके ज्यादा इस्तेमाल से आपको Cancer भी हो सकता है। तो ये तो बस तीन चीजें हैं जिनके बारे में आज हमने आपको बताया, मगर ऐसी कई चीजें हैं जो आप और हम हर दिन इस्तेमाल करते हैं और हमें पता तक नहीं चलता कि वो चीजें हमारे लिए कितनी खतरनाक हैं। इसलिए अब से आप ये जरूर ध्यान दें कि आप किन चीजों का इस्तेमाल कर रहे हैं और उनसे आपको कोई नुकसान तो नहीं हो रहा। आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। इस वीडियो को लाइक और शेयर करें।
हल्ला शोरगुल वाली खबरों से दूर रहने के लिए सब्सक्राइब करें Gramin News.